ओम शांति, गुड मॉर्निंग। आज हम सुनेंगे मीठे बाबा के 11 अगस्त 2020 के महावाक्य हैं, जिसमें विशेष बाबा ने सतयुगी दुनिया की बहुत सुंदर नज़ारे हम बच्चों को सुनाए। हाँ, मन की आँखों से हम उसको देखें तो बहुत खुशी मिले कि ऐसी स्वर्णिम दुनिया, सतयुगी दुनिया हम्म, श्री कृष्ण की आने वाली है। हम्म, वैसे भी हम सभी आज श्री कृष्ण जन्माष्टमी मना रहे, तो रक्षाबंधन के बाद नन्हे कृष्ण महाराज कुमार श्री कृष्ण सतयुग के प्रथम नेक्स्ट टू गॉड जिनको कहते, तो इतनी प्यारे श्री कृष्ण की दुनिया आने वाली है। और उनकी झांकी कितने सुंदर सुंदर सजाते हैं, बहुत अच्छे गोल्डन पन्नियों से, गोल्डन साड़ियों से, माना गोल्डन दुनिया की याद दिलाती है। लेकिन बाबा ने कहा कि ऐसी दुनिया में चलने के लिए हमें सदा हर्षित रहना है, खुश रहना है। तो जब हम खुश रहते हैं, क्योंकि श्री कृष्ण को हमेशा उमंग उत्साह में, खुशी में दिखाया है ना, तो ऐसी दुनिया में चलने के लिए बाबा कहते हैं ये ईश्वरीय पढ़ाई पढ़नी है। सवेरे सवेरे उठ के शिव बाबा को याद करना है कि हमें कौन पढ़ा रहा है ना। तो इतना उमंग रहे, उत्साह रहे, खुशी रहे। तो आज की ये दुनिया को हमें नहीं देखना है, ये दुनिया के बाद जो दुनिया आने वाली सतयुगी दुनिया, बाबा कहते हैं उस दुनिया में चलने का पुरुषार्थ करना। तो कितने उमंग उत्साह में रह कर के हम बाबा की याद करते हैं, तो बाबा कहते बच्चे ऐसी दुनिया के आप बच्चे मालिक बन जाते हैं। और ऐसी सतयुगी दुनिया, वंडर ऑफ द वर्ल्ड, जो परमात्मा ने स्थापन की, दुनिया के सेवन वंडर्स, और ये भगवान का आठवां आश्चर्य जो सबसे, जिसमें हम रहते भी हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उस सेवन वंडर्स जो है उसमें हम रहते नहीं, केवल देख के चले आते हैं। और ये भगवान की वंडरफुल दुनिया, सारे वंडर फेल। तो ऐसी दुनिया में शिव बाबा हम बच्चों को ले चलने के लिए पढ़ा रहे हैं। बाबा कहते खूब उमंग से, उत्साह से आप बच्चों को ईश्वरीय पढ़ाई पढ़नी है। तो आज सुनेंगे मीठे बाबा के महावाक्य। बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट है वंडरफुल रंग बिरंगी दुनिया, स्वर्ग का मालिक बनना। ये हमारा मुख्य लक्ष्य। इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में हम वहाँ चलने की ही पढ़ाई पढ़ रहे हैं। तो सदा इसी खुशी में हर्षित रहो, मुरझाया हुआ नहीं।
आज का प्रश्न है, तकदीरवान बच्चों को कौन सा उमंग सदा बना रहेगा? उत्तर है, हमें बेहद का बाप नई दुनिया का प्रिंस प्रिंसेस बनाने के लिए पढ़ा रहे हैं। तुम इसी उमंग से सबको समझा सकते हो कि इस लड़ाई में स्वर्ग समाया हुआ है। एक तरफ माया से हमारी युद्ध है, लौकिक दुनिया में भी देखें तो बाहर भी युद्ध, अंतर्द्वंद में कितना देखो चलता है। बाबा कह रहे ये माया से जब युद्ध में हम विजयी बनेंगे तो इस लड़ाई के बाद स्वर्ग के द्वार खुलने हैं। इसी खुशी में रहना है और खुशी खुशी से दूसरों को भी समझाना है। हाँ, जब हम माया से युद्ध में जीत जाते हैं, एक तरफ पांच विकार, माया माने पांच विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, है ना। तो जब हम इस पे विजयी बनते हैं, अपने सात गुणों को याद करके, आत्मा के सात गुण, आत्मा शांत स्वरूप, प्रेम स्वरूप, आनंद स्वरूप, है ना। तो अंदर जब द्वंद्व चलता है इन्हीं सब बातों से, फिर हम विजयी होते हैं। नहीं, मैं शांत स्वरूप, शांति के सागर का बच्चा, मैं आनंद के सागर का बच्चा, आनंद स्वरूप। तो अंदर की जो नाखुशी है, उदासी, वो खत्म हो जाती है। मैं सर्वशक्तिवान भगवान का बच्चा, तो अंदर से भय, डर, वो भी खत्म हो जाता। तो इसी समय हमको उस खुशियों की दुनिया का अनुभव होने लगता है, क्योंकि एक जन्म संगम युग का भी है। और आज का गीत है, दुनिया रंग रंगीली बाबा, दुनिया रंग रंगीली। ये आज की कलयुगी दुनिया भी जो दिख रही है ना, तो ये भी बड़ी चकाचौंध वाली लगती है। तो इसके लिए कहा बाबा ने, ओम शांति। ये किन्होंने कहा बाबा को कि दुनिया रंग रंगीली बाबा, हम्म? अब इनका अर्थ दूसरा कोई समझ ना सके। बाबा ने समझाया है, यह खेल रंग रंगीला है आज की दुनिया का। कोई भी बाइस्कोप आदि होता है तो बहुत रंग बिरंगी सीन सीनरियाँ आदि होती है ना। तो अब इस बेहद की दुनिया को कोई जानते ही नहीं है। तुम्हारे में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार सारे विश्व के आदि मध्य अंत को <clears throat> का देखो बाबा ज्ञान दे रहे हैं। तुम समझते हो स्वर्ग कितना रंग बिरंगा है, कितना खूबसूरत है, जिसको कोई जानते ही नहीं है। हाँ, आज की दुनिया देख करके सोच लेते यही बहुत अच्छी दुनिया है, लेकिन इस दुनिया में तो कितना दुख है, कितना दर्द है, कितना तकलीफ है। लेकिन जब हम बाबा को याद करते हैं तो शिव बाबा हमें उस स्वर्गिक दुनिया के नज़ारे, कितनी सुंदर दुनिया का दर्शन करा देते।
तो बाबा कह रहे कोई की भी बुद्धि में नहीं है, वो है वंडरफुल रंग बिरंगी दुनिया। गाया भी जाता है वंडर ऑफ द वर्ल्ड, इसको सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो। तुम ही वंडर ऑफ वर्ल्ड के लिए अपनी अपनी तकदीर अनुसार पुरुषार्थ कर रहे हो। एम ऑब्जेक्ट तो है, वह है वंडर ऑफ वर्ल्ड। बड़ी रंग बिरंगी दुनिया है <clears throat> जहाँ हीरे जवाहरातों के महल होते हैं। तुम एक सेकंड में वंडरफुल वैकुंठ में चले जाते हो, खेलते हो, रास विलास आदि करते हो, हम्म, बरोबर वंडरफुल दुनिया है ना। तो बाबा दिखाते थे, ट्रांस में बच्चे जाते थे तो वो देख के आते थे कितनी सुंदर दुनिया है, हाँ, जहाँ सतयुगी दुनिया में श्री कृष्ण का रास चल रहा है। यहाँ है माया का राज्य, ये भी कितना वंडरफुल है। मनुष्य देखो क्या क्या करते रहते हैं। दुनिया में यह कोई भी नहीं समझते कि हम नाटक खेल रहे हैं, है ना। वो सोचते सचमुच ऐसा हो रहा है, लेकिन वास्तव में दुनिया क्या है, ये भी एक नाटकशाला है। नाटक अगर समझे तो नाटक के आदि मध्य अंत का भी ज्ञान हो, है ना। तुम बच्चे जानते हो बाबा भी कितना साधारण है। माया बिल्कुल ही भुला देती है। नाक से पकड़ा ये भुलाया, हम्म? नाक से पकड़ के भुला देती है। है वंडरफुल माया भी। हम्म, तो बाबा कहते हैं ऐसी दुनिया में अब माया से युद्ध करने के लिए तुम्हें बाबा से शक्ति लेनी है। अभी अभी याद में है, बहुत हर्षित रहते हैं, ओहो हम वंडर ऑफ वर्ल्ड स्वर्ग के मालिक बन रहे हैं। हाँ, कितना खुशी होती। और अभी अभी क्या हुआ, माया आ जाती तो देखो खुशी गुम कर देती है। हम्म? तो बाबा कह रहे फिर थोड़ी देर में ऐसा मुरझा जाते हैं, हाँ, भूल जाते तो मुरझा पड़ते हैं, और ऐसा मुरझा जाते जो भील भी ऐसा मुरझाया हुआ ना हो, है ना। मतलब साधारण व्यक्ति भी इतना भील जो जिनको बाबा कहते देखो बहुत गरीब वहाँ राजस्थान तरफ भीलों का दिखाते हैं ना, तो वो भी इतना मुरझाए हुए नहीं होंगे, उनके जैसे भी ज़्यादा मुरझाया हुआ हो जाता चेहरा। हम्म? तो बाबा कह रहे ऐसा मुरझा जाते जो भील भी ऐसा मुरझाया हुआ ना हो, जरा भी जैसे कि समझते ही नहीं कि हम स्वर्ग में जाने वाले हैं, हमको बेहद का बाप पढ़ा रहे हैं, जैसे एकदम मुर्दे बन जाते हैं। वो खुशी वो नशा नहीं रहता। अभी वंडर ऑफ वर्ल्ड की स्थापना हो रही है। बाबा कह रहे वंडर ऑफ वर्ल्ड का श्री कृष्ण है प्रिंस, ये भी तुम बच्चे जानते हो। कृष्ण जन्माष्टमी पर भी जो ज्ञान में होशियार हैं वो समझाते होंगे।
Shri Krishna wonder of world का प्रिंस था, वो सतयुग फिर कहाँ गया? सतयुग से लेकर सीढ़ी कैसे उतरे, सतयुग से कलयुग कैसे हुआ, हा? उतरती कला कैसे हुई, दिखाते ना। तो वही श्री कृष्ण की आत्मा सतयुग का फर्स्ट प्रिंस, तो जन्म लेते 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 कलयुग के अंत में क्या हो गया? साधारण वृद्ध तन, उसी का नाम फिर शिव बाबा ने रखा प्रजापिता ब्रह्मा, जिस तन में आकर के शिव बाबा फिर से स्वर्णिम दुनिया की स्थापना करते और श्री कृष्ण के राज्य में सुख चैन की बंसुरी रात दिन बजती थी। हाँ, श्री कृष्ण की कितनी महिमा गाते हैं। सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम। हम्म। तो बाबा कह रहे हैं कि श्री कृष्ण की महिमा देखो कितनी है, तो बच्चों को उस पर समझाना चाहिए। वो सतयुग कहाँ गया? <clears throat> बाबा कहते याद करो, तुम बच्चों की बुद्धि में ही आएगा कि सतयुग से कलयुग कैसे आ गया। उस खुशी से समझाना चाहिए कि श्री कृष्ण आ रहे हैं। हाँ, ऐसे श्री कृष्ण की दुनिया में चलना है तो देखो चित्र बाबा ने बनाया कि देखो जब पुरानी दुनिया को आप बुद्धि से भूलेंगे तब नई सतयुगी दुनिया की बादशाही मिलेगी। इसलिए श्री कृष्ण के चित्र में दिखाते ना, पैर की तरफ नर्क का गोला बना है और हाथ में स्वर्ग है। तो बाबा कहते बुद्धि से उसको लात मारो, भूलो, हम्म, तब तुम्हें सतयुगी दुनिया की बादशाही मिलेगी। तो ऐसी स्वर्णिम दुनिया श्री कृष्ण जिसमें वो आ रहे हैं, कृष्ण का राज्य फिर स्थापन हो रहा है। ये सुनकर भारतवासियों को भी खुशी होनी चाहिए, परंतु यह उमंग उन्हों को आएगा जो तकदीरवान होंगे। दुनिया के मनुष्य तो रत्नों को भी पत्थर समझकर फेंक देंगे, क्योंकि वैल्यू नहीं है ना। बाबा कह रहे ये अविनाशी ज्ञान रत्न है ना, इन ज्ञान रत्नों का सागर है बाप। इन रत्नों की बहुत वैल्यू है। यह ज्ञान रत्न तुम्हें धारण करने हैं। अभी तुम ज्ञान सागर से डायरेक्ट सुनते हो तो फिर और कुछ सुनने की दरकार ही नहीं है। हाँ, स्वयं भगवान हमें पढ़ा रहे हैं, तो बाबा कह रहे और कोई बातें सुनने की तुम्हें आवश्यकता नहीं है। सतयुग में ये होते नहीं है ना, वहाँ एलएलबी है, हाँ, ना सर्जन आदि बनना होता है। तो सोचो एलएलबी नहीं है माना कोई वहाँ कोर्ट कचहरी होगी नहीं जो कोई वो बने, हाँ, कोर्ट वकील हो, जज हो, और ना कोई सर्जन होंगे, इसका मतलब कोई बीमारी नहीं होगी, एवर हेल्दी वेल्दी होंगे। तो बाबा कह रहे वहाँ ये नॉलेज ही नहीं होगी, है ना।
वहाँ तो तुम प्रारब्ध भोगते हो तो जन्माष्टमी पर बच्चों को अच्छी रीति समझाना है। अनेक बार मुरली भी चली हुई है। जन्माष्टमी है ना तो वहाँ श्री कृष्ण के आठ जन्म हुए, इसलिए अष्टमी कहा है। आठ बार गद्दियाँ, आठ गद्दियाँ, सतयुग में आठ जन्म, त्रेता में बारह जन्म। तो बाबा कहते इसलिए अष्टमी कहा है। हुँ? तो बाबा कह रहे, कई बार मुरली में बाबा ने बच्चों को समझाया भी है तो बच्चों को बहुत अच्छी रीति बाबा कह रहे श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर भाषण करना चाहिए। बच्चों को विचार सागर मंथन करना है, तभी पॉइंट्स निकलेंगी। भाषण करना है तो सवेरे उठकर लिखना चाहिए, फिर उसे पढ़ना चाहिए, भूली हुई पॉइंट्स को फिर उसमें ऐड करना चाहिए। देखो बाबा कितनी अच्छे से हाँ एक एक पॉइंट को हम अगर लिखे, पढ़े तो कितना समय हमारा सफल हो जाता। तो समझाना होता है, देखो कृष्ण कौन है। यह तो वंडर ऑफ़ वर्ल्ड का मालिक था, भारत ही पैराडाइज था और उस पैराडाइज का मालिक श्री कृष्ण था। हम आपको संदेश सुनाते हैं कि श्री कृष्ण आ रहे हैं। राजयोग भगवान ने ही सिखाया है, अब भी सिखला रहे हैं। पवित्रता के लिए भी पुरुषार्थ करा रहे हैं, डबल सिरताज देवता बनाने के लिए। यह सब बच्चों को स्मृति में आना चाहिए। जिनकी प्रैक्टिस होगी वो अच्छी रीति समझा सकेंगे। कृष्ण के चित्र में भी लिखत बड़ी फ़र्स्ट क्लास है। इस लड़ाई के बाद स्वर्ग के द्वार खुलने हैं। इस लड़ाई में जैसे स्वर्ग समाया हुआ है। हुँ? बच्चों को भी खुशी में रहना चाहिए। जन्माष्टमी पर मनुष्य कपड़े आदि नए पहनते हैं, लेकिन तुम बच्चे जानते हो कि अभी हम यह पुराना चोला छोड़ नया कंचन शरीर लेंगे। कंचन माने सोने की, माने सतो प्रधान शरीर होगा, स्वर्णिम दुनिया होगी। तो कितना खुशी हो जो ऐसी दुनिया में बाबा हम बच्चों को ले चलने आया। कंचन काया कहते हैं ना, अर्थात सोने की काया, आत्मा भी पवित्र, शरीर भी पवित्र। अभी कंचन नहीं है, नंबरवार बन रही है। बाबा कह रहे कंचन बनेगी ही याद की यात्रा से, है ना। जितना हम शिव बाबा को याद करेंगे, याद की यात्रा क्यों कहा? क्योंकि बाबा कहते चलते फिरते बुद्धि से याद करो, और चलते फिरते बुद्धि को यात्रा करानी है अपने घर परम धाम की, सतयुगी दुनिया की, है ना, शिव बाबा की याद की।
बाबा जानते हैं बहुत हैं जिनको याद करने का भी अकल नहीं है। याद की जब मेहनत करेंगे तभी वाणी जो जौहरदार होगी। ना बाबा कह रहे हैं कैसी वाणी हो जाएगी? जौहरदार। हाँ, जौहर माने जिसमें ताकत हो, धारदार। जैसे तलवार होती है ना तो उसमें चाहिए धार, बिना धार की तलवार तो बेकार है। तो ज्ञान में भी बाबा कह रहे ताकत तब आएगी जब योग होगा। तो याद की जब मेहनत करेंगे तभी वाणी में भी जौहर होगा। अभी वो ताकत कहाँ है? बाबा कह रहे क्योंकि बच्चों का योग है नहीं। लक्ष्मी नारायण बनने की शक्ल भी तो चाहिए ना, पढ़ाई चाहिए। कृष्ण जन्माष्टमी पर समझाना बहुत सहज है। कृष्ण के लिए कहते हैं श्याम सुंदर, कृष्ण को भी काला, नारायण को भी काला बना दिया, राम को भी काला बना दिया। बाप खुद कहते मेरे बच्चे जो पहले ज्ञान चिता पर बैठ स्वर्ग के मालिक बने, फिर कहाँ चले गए? काम चिता पर बैठ नंबरवार गिरते चले आए। सृष्टि भी देखो सतो प्रधान थी, फिर सतो, फिर रजो, फिर तमो बनती है। तो मनुष्यों की अवस्था भी देखो ऐसी है, है ना। काम चिता पर बैठ सब श्याम अर्थात काले बन गए। अब मैं आया हूँ सुंदर बनाने, आत्मा को सुंदर बनाया जाता है। बाबा हरेक की चलन से समझ जाते हैं, मनसा वाचा कर्मणा कैसे चलते हैं, कर्म कैसे करते हैं, उससे पता पड़ जाता है। बच्चों की चलन तो बड़ी फर्स्ट क्लास होनी चाहिए। हाँ, बाबा क्या कह रहे हैं, बच्चों की चाल चलन बहुत फर्स्ट क्लास होनी चाहिए। इसको देख के खुशी आ जाए, ऐसी चाल चलन हो। मुख से सदैव रत्न निकलने चाहिए, कड़वे वचन, दुखदाई वचन नहीं निकालना है। कृष्ण जयंती पर समझाने का बहुत अच्छा है, श्याम और सुंदर की टॉपिक हो कि वही श्री कृष्ण सतयुग में सुंदर थे और फिर द्वापर युग में पांच विकारों रूपी सर्पों ने क्या किया, डस लिया, तो आत्मा काली बन गई। फिर शिव बाबा आए, हाँ बाबा कहते बच्चे क्या करो, अंदर के पांच विकारों को खत्म करो, शिव बाबा की याद से वो ज्ञान का की मथानी चलाओ तो अंदर से सारा विष निकल जाए। इसलिए श्री कृष्ण को कहते नाथ नथैया, तो नाथा अंदर के पांच विकारों को खत्म किया।
और जब खुशी में, जब विजयी बन गए तो खुशी में डांस किया, तो वही काले नाग जो थे वो स्टेज देखो बन गई उनकी, उस पर डांस किया। विचार वाली बात है कि सर्प के सिर पे कोई डांस कर सकता है, लेकिन जब वो पांच विकारों पर विजयी बने, हाँ, तो अंदर खुशी आई। कोई बच्चे मैच जीत जाते देखो कितना खुश होते, एक दूसरे को कंधे पर चढ़ा लेते हैं, हाँ, डांस करते हैं, तो खुशी में वो डांस किया। तो बाबा कह रहे कृष्ण को भी काला तो नारायण को भी काला, राधे को भी काला क्यों बनाते हैं? सबको काला बना दिया। शिवलिंग भी काला पत्थर रखते हैं। अब वो कोई काला थोड़ी ही है, शिव है क्या और चीज क्या बनाते हैं? इन बातों को तुम बच्चे ही जानते हो, काला क्यों बनाते हैं तुम इस पर समझा सकेंगे, है ना। आत्मा पांच विकारों के कारण काली बन गई। अब देखेंगे बच्चे क्या सर्विस करते हैं। बाबा भी चैलेंज कर रहा है, है ना, कि देखिए कौन से बच्चे अच्छी रीति समझा सकते हैं। बाप तो कहते ये ज्ञान सब धर्म वालों के लिए है, उन्हों को भी कहना है बाबा को याद करो। हाँ? बाप कहते मुझे याद करो तो तुम्हारे जन्म जन्मांतर के पाप कट जाएंगे। पवित्र बनना है, किसको भी तुम राखी बांध सकते हो, यूरोपियन को भी बांध सकते हो, कोई भी हो उनको कहना है भगवान उवाच। जरूर कोई तन से ही तो कहेंगे ना। क्या कहते भगवान उवाच? बच्चे माँ मेकम याद करो, मुझ एक परमात्मा पिता को याद करो। देह के सब धर्म छोड़ अपने को आत्मा समझो। बाबा कितना समझाते हैं, फिर भी नहीं समझते हैं, तो बाप समझ जाते हैं इनकी तकदीर में नहीं है, क्या कर सकते हैं। ये तो समझते होंगे शिव बाबा पढ़ाते हैं, रथ बिगर तो पढ़ा ना सके, इशारा देना ही बस है, है ना। बाबा केवल इशारा ही देते, बच्चे पढ़ लो, हाँ ठीक रीति पढ़ेंगे तो विश्व के मालिक बन जाएंगे। कोई कोई बच्चों को समझाने की प्रैक्टिस अच्छी होती है। बाबा मम्मा के लिए तो समझते हो ये तो ऊंच पद पाने वाले हैं, है ना। मम्मा भी सर्विस करती थी। इन बातों को भी बच्चों को समझाना होता है। माया के भी अनेक प्रकार के देखो रूप होते हैं। बहुत कहते हमारे में मम्मा आती है, शिव बाबा आते हैं, परंतु नई नई पॉइंट्स तो मुकर्रर तन द्वारा ही सुनाएंगे, है ना। बाबा हर एक हर एक के उससे नहीं सुनाएंगे। एक मुकर्रर माना एक फिक्स रथ है ब्रह्मा बाबा का, जिस तन से शिव बाबा सुनाते हैं।
यह हो नहीं सकता है ना कि दूसरे किसी के द्वारा बाबा सुनावे। ऐसे तो बच्चियां भी बहुत प्रकार की हैं, हाँ, पॉइंट्स अपनी भी सुनाती हैं, मैगजीन में कितनी बातें आती हैं। ऐसे नहीं कि मम्मा बाबा उनमें आते हैं वो लिखवाते हैं, है ना, ऐसा नहीं है। बच्चे खुद भी तो अपने ज्ञान के आधार पर बुद्धि से समझाते हैं। तो बाबा कह रहे नहीं, बाप तो यहाँ डायरेक्ट आते हैं, तब तो यहाँ सुनने के लिए आते हो। हाँ, मधुबन में बाबा के, माउंट आबू में, हाँ, बाबा देखो डायरेक्ट आते थे, महावाक्य सुनाते। अभी तो हम सभी बाबा के वही महावाक्य सुन रहे हैं। अगर मम्मा बाबा कोई में आते हैं तो फिर वहाँ ही बैठ उनसे पढ़े नहीं, यहाँ आने की सबको कोशिश होती है कि हम माउंट आबू चले, भगवान की कर्म भूमि, हाँ, कर्मस्थली पर। दूर रहने वालों को और ही जास्ती कशिश होती है। तो बच्चे जन्माष्टमी पर भी बहुत सर्विस कर सकते हैं। कृष्ण का जन्म कब हुआ हम्म, ये भी किसको पता नहीं है। तुम्हारी अब झोली भर रही है तो तुम्हें खुशी रहनी चाहिए, है ना। बाबा हम बच्चों की झोली किससे भर रहे हैं? ज्ञान रत्नों से। परंतु बाबा देखते हैं खुशी कोई कोई में बिल्कुल है नहीं। हम्म, बाबा कहते हैं खुशी जितनी होनी चाहिए बच्चों में, उमंग होना चाहिए, उत्साह होना चाहिए, वो भी है नहीं। क्यों नहीं है? श्रीमत पर ना चलने का तो जैसे कसम उठा लेते हैं। सर्विसेबल बच्चों को तो जैसे सर्विस ही सर्विस सूझती रहेगी। समझते हैं बाबा की सर्विस नहीं की, किसको रास्ता नहीं बताया तो गोया हम अंधे रहे। ये समझने की बात है ना। बैज में भी कृष्ण का चित्र है, इस पर भी तुम समझा सकते हो। कोई से भी पूछो इन्हों को काला क्यों दिखाया है तो बता नहीं सकेंगे। शास्त्रों में लिख दिया है राम की स्त्री चुराई गई, परंतु ऐसी तो कोई बात होती नहीं है। हाँ, बाबा कह रहे वास्तव में क्या है? बाबा ने उसका रहस्य बताया कि हम सब आत्मा परमात्मा पिता की संतान, हम्म, सब परमात्मा राम और हम सब आत्माएं सच्ची सच्ची सीताएं पवित्र। तो उस आत्मा रूपी सीता को रावण ने क्या किया? पांच विकारों रूपी रावण ने अपनी कैद में बंद कर दिया। कोई दुखी है, कोई परेशान है, हाँ, पांच विकारों से ग्रसित है। तो आज सब आत्मा रूपी सीताएं रावण की जेल में बंद हैं। बाबा कह रहे तुम भारतवासी ही परिस्तानी थे, अब कब्रिस्तानी बने हैं। फिर ज्ञान चिता पर बैठ दैवी गुण धारण कर परिस्तानी बनते हैं।
सर्विस तो बच्चों को करनी है, सबको पैगाम देना है। इसमें बड़ी समझ चाहिए, इतना नशा चाहिए कि हमको भगवान पढ़ाते हैं, हम भगवान के साथ रहते हैं। भगवान के बच्चे भी हैं तो फिर हम पढ़ते भी हैं। बोर्डिंग में रहते हैं ना तो फिर बाहर के संग का रंग नहीं लगता है। तो यहाँ भी स्कूल है। क्रिश्चियन में भी फिर भी मैनर्स होते हैं। अभी तो बिल्कुल मैनर्स तमो प्रधान पतित हो गए हैं, नो मैनर्स। अब कह रहा दुनिया में क्या हो गया, कोई मैनर्स ही नहीं है, कैसे बातचीत करना है, कैसे चलना है, क्या करना है। हुँ? तो अभी नो मैनर्स, क्योंकि दुनिया तमो प्रधान पतित हो गई। देवताओं के आगे जाकर देखो माथा टेकते हैं, कितनी उनकी महिमा है। सतयुग में सभी के दैवी करेक्टर थे, अभी आसुरी करेक्टर हैं। ऐसे ऐसे तुम भाषण करो तो सुनकर बहुत खुश हो जाए कि आज मनुष्यों के कैरेक्टर देखो कैसे होते जा रहे हैं। मुख्य छोटा बात बड़ी, बाबा कह रहे मुख छोटा बात बड़ी, ये कृष्ण के लिए कहते हैं ना। अभी तुम बच्चे कितनी बड़ी बड़ी बातें सुनते हो, इतना बड़ा बनने के लिए। बाबा कितनी बड़ी बड़ी बातें सुनाते बच्चों को, ताकि बच्चे बड़े बड़े बन जाए, हाँ, सतयुगी दुनिया के मालिक बन जाएं। तुम राखी कोई को भी बांध सकते हो, ये बाप का पैगाम तो सबको देना है। ये लड़ाई स्वर्ग का द्वार खोलती है। अब पतित से पावन बनना है, बाप को याद करना है। बाबा क्या कह रहे, किसी भी देहधारी को याद नहीं करना है। हम्म? देह से न्यारे विदेही शिव बाबा को याद करना। आत्मा भी तो देह लेके नहीं आई थी, इसी दुनिया में आए थे। देखो यहाँ देह मिली, हाँ, ये शरीर माँ के गर्भ में तैयार होता है, आत्मा बाद में प्रवेश होती है। एक ही बाप सर्व की सदगति करते हैं। ये है ही आयरन एजेड वर्ल्ड। तुम बच्चों की बुद्धि में भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार धारणा होती है। स्कूल में भी स्कॉलरशिप लेने के लिए बहुत मेहनत करते हैं। यहाँ भी कितनी बड़ी स्कॉलरशिप है, सर्विस बहुत है, माताएं भी बहुत सर्विस कर सकती हैं। बाबा कह रहे चित्र भी सब उठाओ, कृष्ण का काला, नारायण का काला, रामचंद्र का भी काला चित्र उठाओ, शिव का भी काला, हम्म? फिर बैठकर समझाओ, है ना। बाबा कह रहे पहले ये चित्र उठाओ फिर उस पर समझाओ। देवताओं को काला क्यों किया है? श्याम सुंदर श्रीनाथ द्वारे जाओ तो बिल्कुल काला चित्र है। तो ऐसे ऐसे चित्र इकट्ठे करने चाहिए।
अपना भी दिखाना चाहिए, है ना। श्याम सुंदर का अर्थ समझा कर कहो कि तुम भी अब राखी बांध, काम चिता से उतर ज्ञान चिता पर बैठेंगे तो गोरे बन जाएंगे। यहाँ भी तुम सर्विस कर सकते हो, भाषण बहुत अच्छी रीति कर सकते हो कि इन्हों को काला क्यों किया है, है ना। आज भी कोई काम विकार के वशीभूत गलत काम करे तो क्या कहते, तुमने तो मुंह काला कर दिया है ना। तो काला माना पांच विकारों से ग्रसित हो गई, वही आत्मा गोरी थी तो काली हो गई। यहाँ भी तुम सर्विस कर सकते हो। बाबा करे भाषण करके अच्छी रीति समझाओ। शिवलिंग को काला क्यों कर दिया? हाँ, तो बुद्धि काली है तो देखो क्या कर देते। सुंदर और श्याम क्यों कहते हैं, आओ हम समझाएं। इसमें कोई नाराज भी नहीं होगा। सर्विस तो बहुत सहज है, बाप तो समझाते रहते हैं, बच्चे अच्छे गुण धारण करो, कुल का नाम बाला करो। तुम जानते हो अभी हम ऊंच ते ऊंच ब्राह्मण कुल के हैं। फिर राखी बंधन का अर्थ तुम कोई को भी समझा सकते हो, वैश्याओं को भी समझा कर राखी बांध सकते हो, है ना, कि ये राखी है पवित्रता की सूचक, चित्र भी साथ में हो। बाप कहते हैं माँ मेकम याद करो, यह फरमान मानने से तुम गोरे बन जाएंगे। हम्म, बहुत युक्तियां हैं, कोई भी नाराज नहीं होगा। कोई भी मनुष्य मात्र किसकी सदगति कर नहीं सकते सिवाय एक शिव बाबा के, है ना। सदगति दाता केवल एक शिव बाबा। भल राखी बंधन का दिन ना हो, कभी भी राखी बांध सकते हो, ये तो अर्थ समझना है। राखी जब चाहे तब बांधी जा सकती है, क्योंकि ये तो प्रतिज्ञा की राखी है ना, पवित्रता की राखी। ऐसा नहीं कोई रक्षाबंधन वाले दिन ही राखी बांधनी है। हम बाबा के जिस दिन बनते हैं उसी दिन से बाबा हमारे हाथ में पवित्रता का कंगन बांध देते हैं। बाबा कह रहे राखी जब चाहे तब बांधी जा सकती, तुम्हारा धंधा ही ये है। बोलो बाप के साथ प्रतिज्ञा करो। बाबा कहते हैं बच्चे माम एकम याद करो, माम एकम माना मुझ एक शिव बाबा को याद करो तो तुम पवित्र बन जाएंगे। मस्जिद में भी जाकर तुम उनको समझा सकते हो। देखो बाबा कह रहे हर एक धर्म की आत्माओं को समझाओ, क्योंकि सब धर्म पिताओं का भी पिता, सर्वधर्मात्माओं का पिता शिव बाबा, क्योंकि सबने उन्हीं की तरफ इशारा किया। God is one, God is light, हाँ, खुदा नूरानी नूर है, हाँ, पवित्र है। तो कितना देखो महिमा एक निराकार ज्योति स्वरूप शिव बाबा की।
तो बाबा कह रहे मस्जिद में भी तुम जाकर समझा सकते हो, हम राखी बांधने के लिए आए हैं, ये बात तुमको भी समझने का हक है। बाप कहते हैं मुझे याद करो तो पाप कट जाएंगे, पावन बन पावन दुनिया का मालिक बन जाएंगे। अभी तो पतित दुनिया है ना, गोल्डन एज थी जरूर, अब आयरन एज है। तुमको गोल्डन एज में खुदा के पास नहीं जाना है। ऐसे सुनाओ तो झट आकर चरण पड़ेंगे, हाँ, कि तुम्हें क्या जन्नत में नहीं जाना, बहिश्त में नहीं जाना है, चलो खुदा के पास जाना है तो आओ सुनो आकर के। हम्म। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार नमस्ते और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, बेहद दिल से बाबा का शुक्रिया। <clears throat> धारणा के लिए मुख्य सार है। फर्स्ट पॉइंट है, ज्ञान रत्नों के सागर से जो अविनाशी ज्ञान रत्न प्राप्त हो रहे हैं उनकी वैल्यू रखनी है। विचार सागर मंथन कर स्वयं में ज्ञान रत्न धारण करने हैं, है ना। बाबा कह रहे हैं विचार करो, इधर उधर की बातों को नहीं सोचो, बाबा की मुरली के हाँ चिंतन करो तो ज्ञान रत्न निकले, उसको धारण करो। मुख से सदैव रत्न निकालने हैं, है ना, पत्थर नहीं, कड़वे वचन नहीं निकालने। सेकंड पॉइंट है, याद की यात्रा में रहकर वाणी को जौहरदार बनाना है। याद से ही आत्मा कंचन बनेगी, इसलिए याद करने का अकल सीखना है। हाँ, बाबा अकल दे रहा है ना बच्चे, अपने को आत्मा समझो पहले, फिर शिव बाबा को बुद्धि से याद करो। हुँ? अच्छा, आज का वरदान है पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। पुरानी देह और दुनिया को भूलने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भव। स्पष्टीकरण है, संगम युगी श्रेष्ठ आत्माओं का स्थान है बाप दादा का दिल तख्त, भगवान का दिल तख्त।
ऐसा तख्त सारे कल्प में नहीं मिल सकता। विश्व के राज्य का व स्टेट के राज्य का तख्त तो मिलता रहेगा, लेकिन यह तख्त नहीं मिलेगा। यह इतना विशाल तख्त है जो चलो फिरो खाओ सो, लेकिन सदा भगवान के तख्त नशीन रह सकते हो। हम्म, कितना बड़ा तख्त है, इस पर हम सब कुछ करते रहे, खाते पीते चलते फिरते सोते, हाँ, शिव बाबा के दिल तख्त पर बैठो। तो जो बच्चे सदा बाप दादा के दिल तख्त नशीन रहते हैं, वे सद इस पुरानी देह व देह की दुनिया से विस्मृत रहते हैं, इसे देखते हुए भी नहीं देखते हैं। बुद्धि कहाँ रहे, देह से न्यारी दुनिया। हाँ, बाबा कहते हैं अपने घर, परम धाम, मुक्ति धाम और स्वर्णिम दुनिया में। और आज का स्लोगन है, हद के नाम मान शान। हद माना अपना छोटा सा ये शरीर से संबंधित जो नाम मान शान है, बाबा कह इसके पीछे दौड़ लगाना अर्थात परछाई के पीछे पड़ना। और आप उसकी तरफ पीठ कर लो कि हमें नाम मान शान नहीं चाहिए, हम तो शिव बाबा के बच्चे हैं। हम्म, तो क्या होगा, वो अपने आप पीछे पीछे आपके आएगी। तो जो भगवान को पाते हैं तो दुनिया उनको याद करती है, जो दुनिया के पीछे भागे तो क्या होता है, तो फिर वो उनके पीछे नहीं भागती है, है ना, फिर उनको मान शान नहीं मिलता। इसलिए बाबा कहते हद के नाम मान शान के पीछे दौड़ लगाना अर्थात परछाई के पीछे पड़ना। और आज अव्यक्त इशारे की इलेवेंथ पॉइंट है, आप मरजीवा बच्चे। मरजीवा माना पुरानी दुनिया दे सबसे बुद्धि से मर के फिर भगवान की गोद में जीना। तो आप मरजीवा बच्चे अपने तन के भी ट्रस्टी हो, मन अर्थात संकल्प के भी ट्रस्टी हो। अपने अपने मन से हम सोच भी नहीं सकते, क्योंकि मन भी भगवान को अर्पित कर दिया। तन मन धन सब कहा ना, लौकिक व अलौकिक जो प्रवृत्ति मिली है उसमें भी ट्रस्टी हो। ट्रस्टी के बजाय गृहस्थी नहीं बनना। गृहस्थी की दुर्दशा का तो मॉडल कैसा बनाते हैं, है? सभी तरफ से खिंचा हुआ रहता है ना। दूसरा गृहस्थी को गधे के रूप में दिखाया है, अनेक प्रकार के बोझ वाला मॉडल बनाते हैं। आगे बनाया था एक बार कि देखो गधा जो होता है ना, वो तो केवल जब तक जिंदा है तभी तक बोझ ढोता है, और इंसान देखो बचपन से बोझा ढोता चला आ रहा है। पहले छोटा बच्चा तो बैग का, स्कूल के बैग का बोझ ढो रहा है, एक कार्टून बनाया था। हाँ, बड़ा हुआ, शादी हुई तो बच्चों की डिमांड का, बीबी की डिमांड का, गृहस्थी का, इतनी बड़ी लंबी लिस्ट, वो बोझा ढो रहा है।
है ना? ऑफ़िस में गया तो फाइलों का बोझा और फिर शरीर छोड़ा तो पाप कर्मों का बोझा। हाँ वो गधा तो फिर भी बोझ उतार दिया मरने के बाद और इंसान तो मरने के बाद भी बोझ लेके चल रहा है। तो बाबा कह रहे, देखो गृहस्थी की दुर्दशा का मॉडल बनाते हैं ना तो दूसरा गृहस्थी को गधे के रूप में दिखाया, अनेक प्रकार के बोझ वाला मॉडल बनाते। तो जब गृहस्थी बन जाते हो तो मेरे पन के अनेक प्रकार के बोझ आ जाते हैं। सबसे रॉयल रूप का बोझ है, ये तो मेरी जिम्मेवारी है, इसको तो निभाना ही पड़ेगा। तो ये है रॉयल रूप का बोझ। हाँ कई कहते हैं हाँ बाबा तो सब कुछ है ही, ये बाबा ही संभाल रहा है दीदी, लेकिन ये तो मेरी जिम्मेवारी है ना, तो ये रॉयल रूप का बोझा हो गया, लिए घूम रहे हैं। बाबा कहते वो भी अर्पित करो, कुछ भी तुम्हें अपने पास नहीं रखना, सारे बोझ बाबा को सौंप दो, तो क्या होगा, हल्के हो जाएँगे, हाँ खुशी आ जाएगी, उमंग आ जाएगा। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।